इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
नमस्कार, मैं हूँ सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं इंडिया टीवी पर कोरोना पर स्वास्थ्य सम्मेलन। आज पूरे दिन इंडिया टीवी पर हमारे साथ होंगे अलग अलग प्रदेशों के मुख्यमंत्री, स्वास्थ्य मंत्री, हमारे साथ होंगे वो डॉक्टर्स जो कि भारत की कोरोना रणनीति बनाने में प्रमुख भूमिका अपना रहे हैं। थोड़ी देर के बाद दिल्ली के हालात समझने के लिए हमारे साथ दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन जुड़ने वाले हैं। कोरोना की दूसरी लहर हिंदुस्तान पर वाकई कहर बनकर टूटी है और जिन राज्यों में इस वायरस की स्पीड इस वक्त सबसे ज्यादा विस्फोटक है उनमें दिल्ली भी शामिल है। 2020 जैसे डरावने हालात बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। सिर्फ पिछले पांच दिनों के अंदर दिल्ली शहर में पैंतीस हजार से ज्यादा मामले आ चुके हैं। मौतों का आंकड़ा भी अब उस पीक को छूता जा रहा है जो हम पीछे छोड़ आए थे। अब से थोड़ी देर पहले दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली के लोगों से सीधे बात की और उन्होंने कहा कि दिल्ली को इस इंफेक्शन से बचाने के लिए उन्हें कुछ सख्त निर्णय लेने पड़े हैं, कुछ पाबंदियां लगानी पड़ी हैं। लेकिन आपके लिए और दिल्ली वासियों के लिए राहत की बात यह है कि उन्होंने एक संपूर्ण लॉकडाउन से पूरी तरह इनकार किया। उन्होंने कहा कि ना तो इसकी जरूरत है और ना अब ऐसे हालात हैं कि यह विकल्प बचा हो। तो दिल्ली में लॉकडाउन तो नहीं लगेगा, लेकिन पाबंदियां लागू हो गई हैं। शादी समारोह में पचास से ज्यादा लोग नहीं जा सकते, अंतिम संस्कार में बीस से ज्यादा लोग शुमार नहीं हो सकते हैं। रेस्टोरेंट्स, पब्स, क्लब्स में अब आधी क्षमता के मुताबिक ही लोगों को अनुमति दी जाएगी। इसके अलावा बसों में भी आधी आधी क्षमता के मुसाफिर सफर कर सकते हैं। इन सब पाबंदियों के बीच नाइट कर्फ्यू दिल्ली में लागू है। तो अब देखना यह होगा कि इन चुनौतियों का सरकार सामना कैसे करती है। हम इंतजार कर रहे हैं सत्येंद्र जैन का। हम सत्येंद्र जैन से पूछेंगे कि दिल्ली में आज की जो ताजा आंकड़े मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने थोड़ी देर पहले बताए हैं, वो एक ऑल टाइम हाई है। दस हजार सात सौ केस पिछले एक दिन के अंदर दिल्ली शहर में रिकॉर्ड किए गए। ऐसे हालात में उनके पास क्या रणनीति है इस विपदा से निपटने की? क्या पिछले एक साल में दिल्ली सरकार ने और दिल्ली के स्वास्थ्य तंत्र ने इतनी सीख ली है कि इतनी बड़ी संख्या में मामले आ जाएं तो उनको भी वो टैकल कर सकते हैं? दिल्ली के अस्पतालों में क्या हालात है? दिल्ली में कोविड बेड्स की संख्या कितनी है? सबसे पहले आपको दिल्ली के 24 घंटे के हम आंकड़े दिखा दें तो एक बार फिर करीब 24 घंटे के आंकड़े बताते हैं कि सात हजार आठ सौ सत्तानवे केसेस, ये दरअसल परसों के आंकड़े हैं क्योंकि देर शाम आंकड़े रिलीज किए जाते हैं, तो परसों सात हजार आठ सौ सत्तानवे केस आए थे और उनतालीस मौतें हुई थी। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले मुख्यमंत्री केजरीवाल ने आज का वो सरकारी आंकड़ा जो वैसे देर शाम को जारी किया जाता है, उन्होंने दिल्ली की जनता को बता दिया और वो है तकरीबन दस हजार सात सौ। और उन्होंने कहा कि ये अब तक के एक दिन में आने वाले सबसे ज्यादा आंकड़े हैं। दिल्ली में कोरोना की स्पीड किस रफ्तार से भाग रही है इसको भी आप देख लीजिए। सात अप्रैल को जो डेटा जारी किया गया उसके मुताबिक पांच हजार पांच सौ छह केस थे, बीस मौतें थीं। लेकिन अगले ही दिन यह आंकड़ा लगभग दो हजार बढ़ जाता है, सात हजार।
चार सौ सैंतीस केस आते हैं। 8 अप्रैल को 24 मौतें रिकॉर्ड होती हैं। मौतों की संख्या भी बढ़ रही है, केसेस की संख्या भी बढ़ रही है। 9 अप्रैल को जो डेटा आया उसमें ये बढ़कर 8521 हो गया, उनतालीस मौतें। और 10 अप्रैल को यानी कल जो डेटा जारी किया गया उसमें सात हजार आठ सौ सत्तानवे केसेस आए थे, उनतालीस मौतें। तो एक रोज से पहले कुछ कम केस आए, लेकिन आज उसमें जबरदस्त इजाफा हुआ है और 10,700 लगभग 11,000 केस दिल्ली शहर के अंदर रिकॉर्ड किए जा चुके हैं। दिल्ली में कोरोना के हालात जितने भयानक हैं, सरकार लगातार पाबंदियां बढ़ा रही है। हालांकि लॉकडाउन से अभी इनकार किया गया है, जो पाबंदियां लगी हैं वो आपको बता दें, शादी और आप बाकी इस किस्म के समारोह में 50 लोग, थिएटर, रेस्टोरेंट, मेट्रो में 50% कैपेसिटी के साथ लोग जाएंगे। कोई भी सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक कार्यक्रम नहीं होगा, इसके नाम पर कोई जमावड़ा नहीं हो सकता। और नाइट कर्फ्यू लागू है रात 10 बजे से लेकर के सुबह 5 बजे तक का, ये पूरे हफ्ते दिल्ली शहर में जारी है। अब जरा दिल्ली में यह भी देख लें कि कोरोना से जो मौतें हो रही हैं उनका आंकड़ा किस रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। 15 दिसंबर 2020 को यह एक पीक पर पहुंचा था जब एक दिन के अंदर दिल्ली में 41 मौतें रिकॉर्ड की गई थी और 10 अप्रैल को यानी कल जो डेटा आया है उसमें उनतालीस मौतें हो चुकी हैं। तो आप ये देखिए कि जहां नंबर ऑफ केसेस वो हम एक पहले ही एक, एक नई ऊंचाई पर पहुंच चुके हैं कोरोना के, और अब मौतों का सिलसिला भी वो भी लगभग वहीं पहुंच चुका है जो एक रिकॉर्ड पहले दिसंबर में रह चुका है 15 दिसंबर को। पहले यह माना जा रहा था, कुछ एक्सपर्ट्स ये कह रहे थे कि इस बार जो इन्फेक्शन की वेव आई है, हालांकि ज्यादा इन्फेक्शस हो गया है ये वायरस, बहुत तेजी से संक्रमण हो रहा है, लोग ज्यादा बीमार पड़ रहे हैं, लेकिन ये वो उतने सीवियर बीमार नहीं हो रहे, आ, शायद मौतें कम हो, लेकिन ये आंकड़ा जो है उस बात को भी झुटलाता हुआ मालूम पड़ता है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल थोड़ी देर पहले जब दिल्ली की जनता के सामने आए तो उन्होंने कैसे उन्हें आगाह किया, देखते हैं।
पूरे देश भर में कोरोना बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। दिल्ली में भी पिछले कुछ दिनों से, पिछले 10 से 15 दिन में इतनी तेज़ी से कोरोना बढ़ा है। दिल्ली में ये चौथी वेव है। इसके पहले तीन वेव्स दिल्ली के अंदर आ चुकी है और हम सब दिल्ली वासियों ने मिलके उसका बड़े अच्छे से मुकाबला किया और वो ठीक हो गया। अब ये चौथी वेव आई है जो बेहद खतरनाक है, बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, इतना तेज़ी से बढ़ रहा है कि बहुत सारे लोगों की समझ के बाहर है। जैसे कुछ दिन पहले तक, मिड मार्च तक लगभग 200 से भी कम केस प्रतिदिन आने चालू हो गए थे, इतना कम हो गया था। और कल के 24 घंटे की जो रिपोर्ट अभी थोड़ी देर में आज शाम तक पब्लिश होगी, दिल्ली में 10,732 केस पिछले 24 घंटे में आए हैं। 10,732 केस पिछले 24 घंटे में। उसके पिछले 24 घंटे में 7,900 केस आए थे। उसके पिछले 24 घंटे में 8,521 केस आए थे। मतलब आप देखिए कि पिछले तीन दिन के अंदर ही कितनी तेज़ी से बढ़े हैं।
नमस्ते, मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए India TV YouTube channel subscribe करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ।